सकती, संपत्ती, सदबुधी ये तीनों ही औरते हैं तो इन मर्दों को किस बात का गुरूर जब यही कह के समाज औरतों को पढ़ाई के लाइक नहीं समझता था आज भी ज़्यादतर लोग यही समझते हैं और बाइदे वे, आप किस बराबरी की बात कर रहे हैं सर? आपको क्या लगता है? कि कुछ औरतों ने लिख पढ़ क्या लिया, उनकी और मर्दों की जिंदगी एक बराबर है? क्या जानते क्या है आप एक औरत होने के बारे भी? हर कदम पे ऐसे सवाल पढ़ते हैं जो एक आदमी कभी सोच भी नहीं सकता है पल्लू ज़्यादा नीचे तो नहीं आ गया? लोग क्यारेक्टर पे सवाल करेंगे ज़्यादा हस तो नहीं रही? लोग गलत मतलब निकाल लेंगे ओफिस में काम कम तो नहीं कर रही? लोग औरतों की बसकी बात नहीं ये कहके प्रोमोशन रुकवा देंगे काम से घर जाके सब के लिए खाना बनाना पड़ेगा क्योंकि भले घर में काम दोनों करें खाना तो सिव औरत ही बनाएगी आदमी रात बर काम करें तो घर वाले कहते हैं कितना काम करना पड़ता है बिचारे को औरत रात बर काम करें ऐसा कौन सा काम आ गया जो रात बर करना पड़ता है इसके अलावा हमें रोज ऐसी चीजों के बारे में सोचना पड़ता है जो सिर्फ और सिर्फ एक औरत ही समझ सकती है ब्रा का स्ट्राप तो नहीं दिख रहा वो जो तब से घूर रहा है कुछ उल्टा सीधा तो नहीं करेगा सर भीड में कोई भी मर्द हमें जब चाहे जहां चाहे चूँ सकता है क्योंकि जब औरत पब्लिक प्लेस में होते हैं तो वो पब्लिक प्रॉपर्टी बन जाती है बसेज में औरतों की सीध्स रिजर्व ने इससे मर्दों को तकलीफ है कहते हैं बराबरी भी चाहिए और रेजर्वेशन भी अरे जब हर मेने आपके बदन से पानी की तरह खून बहेगा सर फटेगा और पैर फूल जाएंगे ना तब सर तब हम औरत मर्ग की बराबरी की बात करेंगे इसलिए क्रिपा करके औरतों को क्या करना चाहिए और क्या नहीं इसमें अपनी एनरजी बरबाद ना करके औरते क्या चाहती है उन्हें वो करने का मौका तो मिलता रहे इसके बारे में हमें सोचना चाहिए बराबरी तो बहुत दूर की बात है सर फिलाल हिस्सेदारी मिल जाना हुई बहुत है जब पेटी उठ खड़ी होती है तब ही विजय बड़ी होती है